हलो अगर अगर आप इस परकार करे प्रोफेस्नल अघ्रैक्टिव बिल अपने मोबाईल बनाना चाहते हैं जिसमें आपको बैंक Found Detail यूपी एई और भी डीटेयल्स देखने को मिलती हैं तो इस परकार के अगर आप बिल अपने मोबाईल फोन से बनाना चाहते हैं यह वीडियो आपके लिए वहती हलफुल सा भीत होने वाली है हलो फ्रेंज मेर नाम में मावित वीडियो स्टार्ट कर लेते हैं सबसे पहले आपको प्ले स्टोर ओपन करके यहां पर माई बिल्बुक सर्ज करना है आपको इस परकार के एप खुलेगा जिसमां आप देख सकते हैं यह वाला है माई बिल्बुक बिलिंग वाला इसमां आपको पांच मिलियन से भी ज्यादा डाउनलोड देखने को मिलेंगे साथ में यह रेटिंग जो है 4.6 इस्टार रेटिंग भी मिलेगी तो आपको क्या करना है इस एप को सीधा इस्टाल कर लेना है इस्टाल करने के बाद में इसको ओपन करना है इस परकार के एट फेस कुलेगा आपको अपनी जो भी लेंग्वेज भासा है उसको चुनना है मैं इंगलिस चुन लेता हूँ और उसके बाद में आपको यहाँ पर अपना मोबिल नमर डाल कर जो है OTP से वेरिफ़िक कर लेना है बहुत ही आसान प्रोसेस है यह वाली उसके बाद में आपको WhatsApp अलर्ट अपने अज़ाफ से कर लेना है मैं not know कर देता हूँ उसके बाद में आपको अपना बिजनस का परकार जैसे रिटेलर, हौलसेलर, डिस्टिब्यूटर, मैनुफेक्चर या सर्विस वो सेलेक्ट कर लेनी है तो यहाँ पर हम रिटेलर चुन लेते हैं उसके बाद में यहाँ पर पूचता जाता है कि आप बिल किस से बनाते हैं तो यहाँ पर आप टेली, बीजी, वेपर जिस भी एप से बनाते हैं वो लिख दें या पिर मैं जो है पेन एंड पेपर सेलेक्ट कर देता हूँ यानि बिल बुक से ही बनाते हैं उसके बाद में वो पुचाएगा कि आपकी जो भी फर्म है वो जेस्टी रिजिस्टर्ड है या नहीं मैं नो कर देता हूँ उसके बाद में आपको सेलेक्ट इंडिस्ट्री में आपकी दुकान किस की है जैसे किराना की है मॉबाइल असेसरी की है या आकाउंटिंग की है या डेली डेरी है या इंजिनियरिंग की है या फिटनेस की है या फूट की है जो भी है वो आपको अपको अपनी केटेगरी सेलेक्ट करनी है अपनी दुकान किस के बार में तो हम यहाँ पर Mobile Land Accessories पर जो है वो सेलेक्ट कर लेता हूँ बहुत सारी केटेगरी मिलेगी मैं Mobile Land Accessories वाली सेलेक्ट कर लेता हूँ उसके बाद मैं Create First Invoice पर आपको क्लिक कर देना है यहाँ पर आपको कुछ Bill के Format मिलेंगे कि आपको किस परकार का Bill चाहिए मैं F4 Size चुन लेता हूँ और उसके बाद मैं आपको देख सकते हैं यहाँ पर Total 8 परकार के Bill Format देखने को मिलते हैं तो मैं यहाँ पर अपने हिसाब से एक चुन लेता हूँ थर्ड नमबर वाला यह मुझे अच्छा लगता है और आपको इस परकार का खुले का Create Bill या इनोइस इसमें आपको Add Item पर क्लिक करके कुछ Item एड़ कर लेना है जो भी आपके दुकान में Item अवेलेबल है तो सबसे पहले तो आपको Item नेम डालना है जैसे मेरे पास अभी आपको बता दूँ की जैबरोनिक्स के कीबोर्ड है हमारे कंप्यूटर की दुकान है तो जहां पर हम डाल देते हैं जैबरोनिक्स कीबोर्ड ठीके और उसके बाद में आपको Sales Price आपको किस भाव में आप बेचेंगे मैं साड़े 400 रुपे पर कीबोर्ड और उसके बाद में पर्चेज जो भी मैंने किस भाव में खरीद है वो वाड़ी और आप इश्टोक के आपने ओपनिंग इश्टोक कितना है आज का वो भी आप डाल स करेंगे हैं मैं यह यहाँ पर पीश डालके सेव कर लेता हूं आपके जो भी दुकान में या जो भी बिजनस में जो जो आईटम हैं उनको आप इसी परकार का इसी परकार से एड़् करते जाना है और मैं ध्यान इस बात करकना है कि आपको मापक कई का ध्यान रखें sales और purchase price का ध्यान रखे कि आप किस बाव में खरीद रहे हो और किस बाव में बेच रहे हो और मैं फटाफट से 4-5 जो भी मेरे दुकान में आइटम है मैं यहाँ पर add कर लेता हूँ इस sample के लिए मैं यहाँ पर add कर रहा हूँ कुछ error आ रहा है अभी screen recording में हाँ तो हमने app को close करके वापस open किया है और यहाँ पर आप business detail जो भी है वो business name पर click करके आप अपने business का नाम जैसे goil computers आप मैं अपने business का नाम डाल देता हूँ आप logo भी डाल सकते हैं और साथ में आप अपना जो भी address है वो address इसमें डाल सकते हैं और friends उसके बाद में आप यहाँ से UPI ID भी डाल सकते हैं मैं UPI ID थोड़ा बलर कर देता हूँ तक कि किसी भी परकार की दिकत ना हो तो आप अपनी UPI ID और bank details जरूर डाले तक कि customer हैं आपको उस bill से QR code scan करके UPI से payment कर सके मैं थोड़ा privacy reason की वज़े से यह जो blur कर देता हूँ bank details और UPI थोड़ा इस पर करके उसके बाद में आपको यहाँ पर home page में bill या invoice से लिक हुए इस पर आपको क्लिक करना है और party name है जिसमें आपको उस party का नाम डाल देना या ग्राक का नाम जिसमें यहाँ पर भावेस डाल देता हूँ और friends उसका आपको mobile नमर भी add कर लेना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर mobile नमर एड़ कर दिया अब आपको add item पर क्लिक कर देना है यानि आपने उसको कौन-कौन सा item बेचे हैं वो add कर लेना है जैसे मैं यहाँ पर laptop मेंने बेचा है तो मैं plus पर add पर क्लिक कर लेता हूँ कितने laptop बेचे हैं आप यहाँ से change भी कर सकते हैं जैसे दो तीन जो भी कर सकते हैं साथने यहाँ पर mouse भी मेंने बेचा है तो मैं वो भी यहाँ से select कर सकता हूँ आप जो जो गिराग को बेशते हैं वो यहाँ पर आड़ कर ले फ्रेंस आपको नीचे टोटल आइटम और उसका जो भी प्रैस बनता है वो भी यहाँ पर आपको बता रहा है जैसे ही थोड़ा स्कॉल डाउन करेंगे यहाँ पर आपको एडिशनल चार्जेज का भी ऑप्सन मिलेगा आप कोन सा कोई अतिरिक्त चार्ज लगाते हैं या नहीं और डिसकाउंट का भी मिलेगा आप कितना परसंट डिसकाउंट देना चाहते हैं या कितना रुपे वन आ गया और फ्रेंस आप राउंड आफ में मतलब जैसे राउंड आफ करते हैं जैसे अगर 700 उपर तो इन 700 को छोड़के उन पचास जार राउंड आप करते हैं तो भी आप यहां से राउंड आप का भी आप्सन आपको मिलता है अब उसके बाद आगया टोटल अमोंट क देख सकते हैं यहां पर बन गए हैं और आप इसको डायरेक्टर बेज भी सकते हैं प्रिंट भी कर सकते हैं अपने डाउनलोड भी कर सकते हैं तो मैं यह एक बार इसको डाउनलोड कर लेता हूँ और आपको ताकि देखने में थोड़ी आसाने होगी बेख जाके भी आप देख सकते हैं मैंने बेख गया और वाप के नाम बिल है invoice number, invoice debt, due debt भी यहां पर आपको देखने को मिल जाएगी और जो जो item उसकी price क्या है, कितने quantity है और total कितना बना payment वो भी यहां पर आपको दिखा रहे हैं, साथ में discount कितना दिया, total कितना हुआ, कितना receipt हुआ, कितना प्राप्त हुआ, total balance अभी कितना हम मांग रहे हैं, किस्टमर से वो भी आ गया, साथ में यहां पर UPI का भी option मिल गया, UPI और bank detail का, friends अगर वीडियो अच्छा लगो तो इसे like set जरूर करें, तक्यों की मेहनत बहुत लगी है,